Hello and good morning all of you. Today we are going to learn subject math class five. Okay, chapter fourteen है आपका कैपेसिटी। ठीक है, कैपेसिटी इसके पहले आपने क्या पढ़ा था? ट्वेल्व में लेंथ पढ़ा था, है ना। थर्टीन में आपने फिर क्या पढ़ा? वेट पढ़ा। अब आपको पढ़नी है कैपेसिटी। ठीक है, in the previous class you filled up a litre vessel with vessel of different capacity. From his we came to a conclusion. Okay, आपको सबसे पहले मेमोराइज ये करना है कि one thousand M L is equal to one litre. Okay, one thousand M L is equal to one litre. Similarity में क्या हो जाएगा? ये हाफ हो जाएगा। अगर हम फाइव हंड्रेड एम एल करेंगे तो क्या हो जाएगा? ये हाफ लीटर हो जाएगा। उसी तरीके से हम two hundred fifty M L करेंगे तो वन बाई हाफ लीटर हो जाएगा। ठीक है, तो आपको मेमोराइज क्या करना है? One hundred M L is equal to one litre. Okay, अब यहाँ पे आपको एक फिल इन द ब्लैंक्स दिया गया है, इसको आपको बुक में ही फिल करना है। टू थाउजेंड एम एल दिया गया है तो कितने लीटर होंगे? तो ईजिली है आपके लिए तो, है ना, कि one thousand M L is क्या होता है? वन लीटर। तो टू थाउजेंड में क्या हो जाएगा? टू लीटर हो जाएगा। फाइव हंड्रेड एम एल में फाइव लीटर हो जाएगा। Three hundred six, three thousand six hundred M L में क्या हो जाएगा? Three litre and six hundred M L. ठीक है, यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा? ये four litre and fifty M L, है ना। तो ये आप कर लोगे अपने से। ठीक है, ये टू हो जाएगा, ये आपका फाइव हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको इजीली फिलअप कर सकते हो। ठीक है, इसको आप बुक में ही फिलअप करना। आ, यहाँ पे आपको फिर से नेक्स्ट पेज में दिया गया है फिल इन द ब्लैंक्स, है ना। जैसा आपने आ, वेट में और लेंथ में पढ़ा है, सेम उसी कंडीशन में है ये भी। तो आपको निकालना है three hundred seventy five M L है, तो आपको उसको लीटर में कन्वर्ट करना है। तो आप क्या करोगे, इसको वन थाउजेंड से इसको आप डिवाइड कर दोगे। ओके, देखिए यहाँ पे आपको ऊपर में दिया गया है और इसके पहले भी चैप्टर में आपने पढ़ा है, सेम आपको यही काम करना है। ओके, यहाँ पे आपके ये हो जाएगा हंड्रेड, आप सॉरी थाउजेंड, थाउजेंड से आप जब आप इसको डिवाइड करोगे तो ये हो जाएगा zero point three seven five. Okay, ये भी वैसे हो जाएगा zero point one two five, है ना। तो ये सारे चीज़ों को आप अपने से फिल करोगे। This is your homework. Okay, आपने पहले भी कर लिया है ये, आपको उसको वन थाउजेंड से डिवाइड करना है। ओके, इसमें आपका एक्सरसाइज दिया है, change the given to millilitres. आपको मिलीलीटर्स में चेंज करना है, तो आप मिलीलीटर्स में कैसे चेंज करोगे? तो आपको पता है one litre equal one thousand M L. Okay, तो एट लीटर मीन्स क्या हो जाएगा? Therefore is equal eight into one thousand, है ना। तो आप ये सब पहले कर लिए हो, तो आपको लीटर से मिलीलीटर्स में कन्वर्ट करने में कोई दिक्कत नहीं है। आप क्या करोगे, वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दोगे। ओके, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आप मल्टीप्लाई करोगे वन थाउजेंड से और जो एम एल दिया है उसको आप प्लस कर दोगे। ठीक है, जब आप सेवन लीटर का निकालोगे तो ये आपका हो जाएगा सेवन थाउजेंड, है ना। प्लस इसमें आप क्या करोगे, two hundred fifty M L को ऐड कर दोगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, seven hundred, seven thousand two hundred fifty millilitre. Okay, M L ऐसा करके आप इसमें लिख दोगे, ठीक है। आप किसी में जो है इस तरीके से एम एल लिखना आंसर में नहीं भूलोगे, आपको अब मिलीलीटर्स में चेंज करना है तो सब में आप एम एल लिख लोगे। ओके, इस तरीके से आप इसमें question number one two three four five six and seven ये सबको आप क्या करोगे, अपने कॉपी में इसको बनाओगे, ठीक है, और आप इसको व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड करोगे। यहाँ पे फिर सेकेंड क्वेश्चन दिया गया है आपका, नेक्स्ट में दिया गया है change the given to litres. अब आपको इसको लीटर्स में चेंज करना है, तो लीटर्स में आप कैसे चेंज करोगे, लीटर में चेंज करने के लिए आप उसको वन थाउजेंड से डिवाइड कर दोगे। तो आपने जो पहले भी किया था, जैसे फॉर एग्जांपल आपको question number eight five hundred, five hundred, five thousand seven hundred fifty M L को आपको कन्वर्ट करना है, तो सबसे पहले आप फर्स्ट ऑफ ऑल क्या लिखोगे, one thousand M L equal one litre, you know that. Therefore five thousand seven hundred fifty M L equal one by one thousand into five thousand seven hundred fifty. Okay, जब आप यहाँ पे लिखोगे उसके बाद आप क्या करोगे, इसको वन थाउजेंड से डिवाइड करोगे तो ये आपका क्या आ जाएगा, five point seven five zero. Okay, ये आपका आंसर हो जाएगा। इसी तरीके से आपको nine, ten, eleven and twelve को बनाना है। सब में आपको क्या करना है, वन थाउजेंड से आपको डिवाइड कर देना है वन थाउजेंड से। ओके, इसमें ऊपर वाले में आप क्या करोगे, मिलीलीटर्स में चेंज करने के लिए वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे और लीटर में चेंज करने के लिए एम एल को आप, एम एल को अगर लीटर में चेंज करना है तो आप क्या करोगे, वन थाउजेंड से डिवाइड कर दोगे। ठीक है, यहाँ पे एक क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया है, eight five point seven five zero litre and two point five zero zero litre. इसको आपको लिखने का मेथड पता है ना, आपने इसको पहले भी किया है, तो आप क्या लिखोगे, five point seven five zero litre and two point five zero zero litre. इसको आप क्या कर लोगे, प्लस कर लोगे, ऐड मीन्स होता है प्लस करना, तो ये ज़ीरो हो गया, five and seven five twelve का टू, कैरी यहाँ पे आपका वन आ गया, and five two seven and eight, तो eight point two five zero ये क्या हो जाएगा आपका, ये लीटर आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से आप क्या करोगे, सब्ट्रैक्ट भी कर लोगे, twelve point two five zero minus eight point seven five zero. Okay, multiply भी आप कर लीजिएगा, फोर से आपको इसको सबको मल्टीप्लाई करना है और वन के बाद आपको डेसिमल लगा देना है। ओके, वन डिजिट के बाद आपको डेसिमल लगा लेना है, सॉरी थ्री डिजिट के बाद आपको डेसिमल लगा लेना है। फोर, तो ये क्या हो जाएगा, four zero zero, four five जा ट्वेंटी का ज़ीरो, कैरी टू, फोर टू जा एट और टू टेन, टेन का ज़ीरो एंड कैरी वन, और फोर टू जा एट और one nine, one two three, one two three digit के बाद आपको पॉइंट कर देना है, डेसिमल लगा देना है, ओके। तो nine point zero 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 litre ये आपका क्वेश्चन फिफ्टीन हो गया। डिवाइड करना है आपको तो क्या करोगे, फाइव से eight point five zero zero को आप डिवाइड करोगे, जहाँ पे आपको फाइव वन जा फाइव, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे पॉइंट आप लगाओगे, फाइव उतारे आप लोगे नीचे तो फाइव सेवन जा, तो इस तरीके से five one point seven zero zero litre जो है क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आई थिंक आपको ये समझ में आ गया होगा, है ना। अब आप इसको करिएगा और ये होमवर्क है आपका, इसको आप पूरे को सबमिट करिएगा, ओके। ये जो ये वाला जो फिल इन द ब्लैंक्स है और इसके नेक्स्ट पेज में जो फिल इन द ब्लैंक्स है ये आपको क्या करना है, बुक में ही फिल करना है। एंड एक्सरसाइज जो दिया है आपको इसको आपको बनाना है, ठीक है। कॉपी में आप इसको बनाइए, this is your homework, okay, और आप इसको सबमिट करिए। अभी के लिए थैंक यू।